Welcome traders, चलिए देखते हैं आज कैसे हमें एक सुपर मूव देखने मिला on all three indices, that is nifty, banknifty और FINNIFTY. मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर आप देखोगे तो आज हमने प्रीमियम यूजर्स को मेंशन किया था इन दी मॉर्निंग सेशन की, जहां पे हमें FINNIFTY पे फोकस करना है ऑन दी अपसाइड। तो जैसे आप देख सकते हो ये स्क्रीनशॉट जहाँ पे प्रीमियम ग्रुप में हमने मेंशन किया था कि हमें मैक्स कॉल ओआई और रेड बॉक्स, तो एक हमारा ये प्रीवियसली भी हमने ये डिस्कस किया है Setup जहाँ पे हमें डबल ट्रैप सिनेरियो बोलते हैं, जहाँ पे both the sellers get trap और उसके कारण एक शॉर्ट कवरिंग मूव आ जाती है ऑन दी अपोजिट साइड। तो चलिए चलते हैं अब TradeClue चार्ट्स पे कैसे हमें एक प्रॉपर वे में Breakout ट्रेड करने मिला ऑन FINNIFTY. तो यहाँ पे आप देख सकते हो जब भी आप रेड एंड ग्रीन बॉक्सेस देखते हो आपके TradeClue चार्ट पे तो they are very much important for breakout trading. तो हमेशा जैसे हमने प्रीवियसली भी मेंशन किया हमें लाइन्स प्लॉट करने above and below this particular boxes. तो ये आपको बॉक्सेस बताएगा कि कहाँ पे मेजर क्वांटिटी में बाइंग और सेलिंग हुई है। तो रेड बॉक्स आपको ये दर्शाएगा कि यहाँ पे मेजर क्वांटिटी में सेलिंग हुई है। सेम वेज आपको ग्रीन बॉक्स जो है वो ये आपको बताएगा कि कहाँ पे मेजर क्वांटिटी में बाइंग हुई है। सो सेम वेज अगर आप देख सकते हो इस पर्टिकुलर जोन में जब भी प्राइसेस इसको क्रॉस करेगी तभी जाके बेसिकली आपको अपोजिट साइड पे ट्रेड लेना है। तो जैसे आप देख सकते हो रेड बॉक्स को अगर प्राइस क्रॉस करता है तो हम बाय साइड के लिए प्लान करते हैं, अगर ग्रीन बॉक्स इसको नीचे डाउन साइड में क्रॉस करता है तो हम सेल साइड पे प्लान करेंगे। तो इसको बोलते हैं बेसिकली एक ट्रैप सिनेरियो जो हमने प्रीवियसली भी हमारे स्ट्रेटेजी वीडियोस में देखे हुए हैं। तो चलिए देखते हैं आज कैसे बेसिकली फॉलो थ्रू हमें ट्रेड देखने मिला। तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे ही मार्केट ओपन हुआ तो मार्केट ओपन हुआ with a proper breakout candle जहाँ पे आपका रेड बॉक्स यहाँ पे टेस्ट करा था। उसके बाद प्रॉपर एक कंसोलिडेशन फेज में चल रहा था एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे रेड एंड ग्रीन डॉट्स भी आ गए थे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ओआई प्रेशर भी जनरेट हो रहा था, मतलब ग्रीन बाइंग प्रेशर भी है, सेलिंग प्रेशर भी है। तो कहाँ पे भी इधर साइड Breakout move लाइकली थी, बट मोस्ट लाइकली मूव जो एक पिक्चर परफेक्ट ट्रेड आपको मिलने वाला था वो था अपसाइड, और उसके कारण आप देख सकते हो यहाँ पे FINNIFTY का हमने इमेज भी पोस्ट किया था जहाँ पे हम प्लान कर रहे थे on the upside. Upside pretty much clear क्यों था, क्योंकि यहाँ पे एक बड़ा गैप जोन भी है, तो इतना तो आपका टारगेट यहाँ पे बनता ही था जब भी इसमें Breakout आने वाला था। मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे डबल ट्रैप सिनेरियो था। अभी डबल ट्रैप सिनेरियो जो हम Setup यूजुअली हम मेंशन करते हैं तो इसका क्या मतलब है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो बिफोर द मार्केट आवर्स मुझे पता चलता है यहाँ पे कॉल राइटर्स प्रेजेंट है, मतलब यहाँ पे मैक्सिमम क्वांटिटी में कॉल बेचे गए हैं। तो कॉल बेचे गए मतलब इनकी जो व्यू है वो basically bearish on the front है, मार्केट पे ये लोग बेरिश है, बिग प्लेयर्स है, यहाँ पे बिग क्वांटिटी में सेलिंग भी हुई है, मतलब इनकी भी व्यू बेरिश है। तो अगर नेक्स्ट डे जब भी आपका मार्केट ओपन होगा या जब भी इसके ऊपर अगर कोई भी Breakout कैंडल बनेगी तब बेसिकली आपका ट्रेड्स इनिशिएट हो जाएंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंटली अगर ये लोग अटक जाएंगे सिस्टम में तो यहाँ पे अपोजिट साइड पे मूव देखने मिलती है, और ऐसे ही हमने मूव प्रीवियसली भी कैप्चर किया है बहुत सारे ट्रेड्स में। तो आज जैसे ही प्राइस इसके ऊपर जैसे ही Breakout हो जाता है तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे Breakout स्टार्ट हो जाता है एंड सेम वेज आपको फॉलो थ्रू एक वन वे यहाँ पे रैली देखने मिल जाती है। तो यहाँ पे एक प्रॉपर एक्यूमुलेशन जोन बन चुका था above the green dots and near to this breakout level, और जैसे ही आपका Breakout कैंडल आ जाता है एक strong green candle on five minute time frame, आप देख सकते हो एक फॉलो थ्रू आपको ब्रेकआउट ट्रेड देखने मिल जाते हैं। फिर जाके ऑलमोस्ट आपका गैप जोन भी क्लियर हो जाता है एंड अपकमिंग जो स्विंग हाई था उधर तक भी आपका पर्टिकुलर टारगेट जोन भी अचीव हो जाता है। तो ये क्लियर कट ट्रेड था आज FINNIFTY में using the double trap scenario, जहाँ पे रेड बॉक्स एंड मैक्स कॉल हुआ है एक डबल कॉम्बिनेशन में प्रेजेंट है और दोनों भी यहाँ पे बिग प्लेयर्स ट्रैप हो चुके हैं। सेम फॉर्मेट आपको आज banknifty हो या FINNIFTY में भी था। आप देख सकते हो यहाँ पे रेड बॉक्स और यहाँ पे जैसे ही रेड एंड ग्रीन बॉक्स आपको पता चलते हैं, ये आपको बिफोर द मार्केट आवर्स ही बता देंगे कि कहाँ पे इंडेक्स के ब्रेकआउट जोन है। तो जैसे हमने प्रीवियसली भी मेंशन किया, हमें इस जो बीच में जब भी मार्केट खुलता है तब हमें इंटरेस्ट नहीं होता फॉर ब्रेकआउट trading. ये पर्टिकुलर जोन में हमेशा वॉलेटाइल होगा market, but market will trend और basically it will give you a trending move only beyond the boxes, जो कि है आपके TradeClue के demand and supply zone. So always trade as per boxes. अगर बॉक्सेस को आप थोड़ा टेक्निकल वे से आप अगर लेवल्स के साथ कंबाइन करते हो तो और भी आपको कंफर्मेशन अच्छी खासी मिलेगी। यहाँ पे आप देख सकते हो banknifty पे मैक्स पुट ओआई था, मतलब यहाँ पे पुट राइटर्स प्रेजेंट है। तो पुट राइटर्स का ऑलरेडी व्यू जो था वो बुलिश था ऑन द फ्रंट, और जैसे आप देख सकते हो आज मॉर्निंग आवर में यहाँ पे ब्रेकआउट कैंडल बन जाती है, ऑलमोस्ट एक कंसोलिडेशन फेज में चलता है। रेड डॉट से मतलब यहाँ पे सेलिंग प्रेशर था, बट यहाँ पे कोई रेंज ब्रेकआउट फॉर्मेट नहीं बनता। फिर आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे ही प्राइस ये नया हाई बन जाता है तो एज यू नो कि रेड डॉट्स हमेशा for a time period of one hour to one and half hour रहता है, बट जब भी वो पर्टिकुलर टाइम फ्रेम निकल जाता है, ऑलमोस्ट दो तीन घंटा यहाँ पे हो चुका था और उसके बाद आप देख सकते हो एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल आ जाती है। ये जब पर्टिकुलर मूव हो रही थी तभी आपको पता है कि हमारा लाइव सेशन भी कंडक्ट हो रहा था। During live session itself users got a best case scenario जहाँ पे आपको banknifty भी एक प्रॉपर वे में ट्रेड करने मिल गया था। एंड सेम वेज आप जैसे आज FINNIFTY में अप मूव आ गई तो ऑब्वियसली banknifty में भी अच्छी खासी आपको अप मूव देखने मिली as per red box breakout scenario. Similar move जो हमने लाइव सेशन में आज मॉर्निंग में भी डिस्कस किया था, जहाँ पे आप देख सकते हो red box breakout format, along with that red box एक ब्रेकआउट कैंडल आ जाती है, प्रॉपर कंसोलिडेशन बन जाता है, ग्रीन डॉट्स तो थे ही, कंसोलिडेशन के साथ ब्रेकआउट आना स्टार्ट हो जाता है और आप देख सकते हो स्लो एंड स्टडी गैप भी फिल हो गया and after that gap fill further आपको अप मूव भी देखने मिल गई। तो ये जो क्लियर कट ट्रेड्स होते हैं वो इजियर टू ट्रेड है, बस आपको आपके एग्जीक्यूशन पैटर्न पे थोड़ा ध्यान देना है। जब भी रेड बॉक्स को ब्रेक करेगा, ब्रेकआउट कैंडल के हाई के ऊपर आपको ट्रेड्स प्लान करने होते हैं। सेम फॉर्मेट आप स्टॉक्स में भी ट्रेड कर सकते हो, जो आपको स्टॉक्स टू फोकस दिए जाते हैं एज अ प्रीमियम यूजर, जहाँ पे आपको आज पता था कि बाटा इंडिया हो गया, टीसीएस हो गया, या बेसिकली आफ्टर मार्केट ब्रेकआउट के स्टॉक्स हो गए, जो आपको यूजुअली लाइव सेशन हो या बेसिकली आपके प्रीमियम मेंबर्स को जो आपको ग्रुप में दिए जाते हैं stocks, they are as per the similar format, just you need to wait for your breakout pattern to happen.
जब भी आपको पता है कि जब ट्रेंड मूव्स आते हैं तो आपको as an option buyer you will have the best case profitability, क्योंकि जब भी ऐसे वन टू वन कैंडल्स आते हैं तो आपका प्रीमियम विल डबल अप और triple up very fastly in your favour. तो अगर आप भी ऑप्शन बायर हो और कंफ्यूज हो कि कब आपको ब्रेकआउट ट्रेड्स कैप्चर करने, तो make sure you are subscribing to TradeClue and using this TradeClue charts for your demand and supply zone breakout format. तो अगर आप बायर और सेलर ट्रैप स्ट्रेटेजी फॉलो कर रहे हो तो आपको भी पता है कि प्रीवियसली भी ऐसे ही हमें ब्रेकआउट ट्रेड्स देखने मिले और इन डिटेल आपको ये स्ट्रेटेजीज आपको मास्टर वीडियोज वाले प्लेलिस्ट में मिल जाती है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो do like and share this video with your fellow traders and subscribe to our YouTube channel for regular educational content. Thank you.